नमस्कार दोस्तों, welcome to global affair. Now recently Bharat के प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी ने ये बात कही है कि मैं बहुत ज़्यादा कंसर्न हूँ Extremist ग्रुप को लेकर जो overseas से ऑपरेट कर रहे हैं। और प्राइमरली मोदी जी ने यहाँ पर बात करी है यूएसए के उन आरोपों पर जो रिसेंटली काफ़ी न्यूज़ पर है। और आपको पता होगा कि यूएस के तरफ से ओपनली इंडिया पे आरोप लगाए गए हैं कि भारत से एक एजेंट गया यूएसए में और उसने अमेरिकन सिटीजन पन्नू को मारने की कोशिश करी। ना यहाँ पर आप देख पाओगे PM first comment on US charge on India's alleged role in Pannun murder plot. ये बड़ी बात है, पीएम मोदी ने फाइनली इस पर कमेंट करी है। और एक इंटरेस्टिंग बात यह है, इंडिया प्राइमरली फोकस कर रहा है यूएस के आरोप पर, मगर कनाडा के प्राइम मिनिस्टर बार-बार इंडिया के स्टांस चेंज होने की बात कर रहे हैं। और साथ ही साथ Nikhil gupta से रिलेटेड कुछ अपडेट्स आई है और ये चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। ना हम सबसे पहले बात करते हैं पीएम मोदी ने रिसेंटली कहा क्या है। ना यहाँ पर आपको समझना होगा, जैसे ही पन्नू वाला इशू सामने आया और ये न्यूज़ भी सामने आई कि यूएसए ने एक इंडियन को पकड़ लिया है, उस पर केस होगा अमेरिका के कोर्ट में। और आरोप ये है इस इंडियन आदमी पर यूएसए में आया और एक्चुअली असैसिनेशन के लिए पेमेंट कर रहा था, उसी दौरान ये पकड़ा गया है। नाउ ये आरोप बहुत बड़ा है, ये एक ह्यूज एलिगेशन है और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर कैटेगोरिकली ये कह रहे हैं कि अगर हम कोई भी इंफॉर्मेशन देते हैं तो बिल्कुल हम उस इंफॉर्मेशन को देखेंगे। अगर बात भारत के एक नागरिक ने कुछ बुरा या अच्छा किया है तो हम बिल्कुल इशू को देखने को तैयार हैं। हमारा कमेंट है to the rule of law. Now मैं यहाँ आपको ये बता दूँ, जो यूएसए का जो वर्जन है कि Nikhil gupta नाम का एजेंट इंडिया से यूएसए में आया और ये सब किया, बट इंडिया ने अभी तक ओपनली ना Nikhil gupta का ऑफिशियली नाम लिया है, ना कुछ इस पर स्टेटमेंट दिया है इस रिलेटेड। कह लीजिए इस टॉपिक को लेकर हम लोग बहुत ही ज़्यादा, हमारी सरकार बहुत ही केयरफुल स्टेटमेंट दे रही है और पीएम मोदी ने भी यहाँ यही कहा है कि अगर हमें कुछ सबूत मिलेगा तो उसको हम देखेंगे। आज देखिए मोदी जी ने बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ये कही है, बट हमारा फोकस यहाँ पर ये होना चाहिए, ये जो बहुत सारी Extremist ग्रुप है इन्होंने अपने पकड़ जमा लिया है overseas में। ना overseas कह रहे हैं, मगर प्राइमरली हम कह सकते हैं कि नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट, now primarily हम यहाँ बात कर रहे हैं यूएसए और कनाडा की, जहाँ पर बहुत सारे Extremist ग्रुप बस गए हैं। और ये स्टेटमेंट पीएम मोदी साहब ने दी है ऐसा अपने, अ, स्पीच में। कि गलत, जो इनका कहना है कि गलत इस्तेमाल कर रहे हैं वो अपने, अ, फ्रीडम ऑफ स्पीच को और वायलेंस बढ़ा रहे हैं, हमने रिसेंटली देखा भी है।
जो इंडिया के डिप्लोमेट्स है कनाडा में, इनको धमकी मिली है। उसके अलावा पन्नू की जो स्टेटमेंट है वो देखोगे ओपनली वार्निंग दे रहा है इंडिया को कि कई बार तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का गलत फ़ायदा उठाया जा रहा है। और फिर आगे जब मोदी से पूछा जाता है ये जो एपिसोड है क्या इसका इम्पैक्ट होगा इंडिया यूएस रिलेशन पर, अगर आप जियोपॉलिटिकल टर्म में देख लीजिए तो पिछले साल, पिछले आप कह सकते हैं दस सालों में सबसे सबसे इंपॉर्टेंट जो जियोपॉलिटिकल रिलेशन उभर के सामने आया है वो इंडिया और यूएसए, दोनों कंट्री ने बहुत तरक्की करी है अपने रिलेशन इंप्रूव करने में। तो ऑब्वियसली क्वेश्चन यहाँ पर ये आएगा, उस प्रोग्रेस पर अब ब्रेक लग गई है? तो उसका जवाब भी पीएम मोदी ने कहा है कि there is strong bipartisan support for strengthening of the this relation which is clear indicate of mature and stable partnership. Security and concern terrorism cooperation has been key component of our partnership. मुझे नहीं लगता इन्होंने यहाँ पर ये भी ऐड किया है, मुझे सही नहीं लगता कि ये अनुचित होगा कि हम इस इशू को, जो अभी ये इशू आ रहा है पन्नू वाला, इसको हम लिंक करें दोनों कंट्री के डिप्लोमेटिक रिलेशन से। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोली है पीएम मोदी जी ने कि जो यूएसए का रिलेशन है वो उतनी ही स्ट्रांग रहेगा, उन पे कुछ इम्पैक्ट नहीं आएगा। और साथ ही साथ इन्होंने ये भी ऐड किया है कि जब भी इंडिया और यूएसए की बात होती है तो रशिया का एक क्वेश्चन अपने आप ऐड हो जाता है। तो वहाँ पर इन्होंने ये कहा है कि देखिए, ज़रूरी नहीं है कि अगर एक कंट्री से कोलैबोरेशन बिल्ड करना है तो हर जगह सहमति होगी, कुछ जगह असहमति होगी। बट जो यूएसए के साथ हमारे रिलेशन अच्छे हैं उसका ये मतलब नहीं है कि रिलेशन मेंटेन करने के लिए हम कॉम्प्रोमाइज़ करना स्टार्ट कर देंगे। नाउ ये जो स्टेटमेंट है इंडिया के इससे रिलेटेड स्टेटमेंट आ चुकी है विदेश मंत्रालय से। इन स्टेटमेंट को लेकर जो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिन ट्रूडो, इन्होंने रिसेंटली ये भी बात बताई है कि इंडिया का जो स्टांस है उसमें एक टोनल शिफ्ट देखा देख रहे हैं। बेसिकली इंडिया ज़्यादा डिफेंसिव या आप कह लीजिए ले रहा है। पहले बहुत ज़्यादा एग्रेसिव इंडिया जवाब देता था कनाडा को, मगर जब से यूएसए ने ओपनली आरोप लगाए हैं इंडिया पे, तो इंडिया के स्टांस में एक टोनल शिफ्ट देखने को मिला है। और साथ ही साथ जस्टिन ट्रूडो ने ये भी कहा है कि इंडिया ज़्यादा ओपन है टू कोलैबोरेशन। हालांकि इंडिया ने अपनी तरफ से साफ साफ कह दिया है कि यूएसए के केस बिल्कुल अलग है, यूएसए एविडेंस शेयर करने को तैयार है, कनाडा के पास एविडेंस के नाम पर कुछ नहीं है, तो वो बस आरोप लगा रहे हैं। तो दोनों केस को इंडियन गवर्नमेंट ने कहा है कि दे आर कम्प्लीटली डिफरेंट. साथ ही साथ देखिए Nikhil gupta से रिलेटेड एडिशनल इंफॉर्मेशन सामने आई है। इनिशियली ये बताया गया था यूएसए के डॉक्यूमेंट के तरफ से कि Nikhil gupta को यूएसए ने अरेस्ट कर लिया है, but in recently Nikhil Gupta आज भी यूरोपियन कंट्री चेक रिपब्लिक में ये मैप में आप देख पाएंगे ये एक यूरोपीय देश में, उसमें एक चेक रिपब्लिक छोटा सा देश है और यहाँ पर nikhil gupta ट्रैवल कर रहे थे। और देखिए यूएसए के हिसाब से पहले ये यूएसए के धरती पर थे, वहाँ पे इन्होंने पेमेंट करी किसी को पन्नू को मारने के लिए, उसके बाद ये चेक रिपब्लिक गए और यूएसए अथॉरिटी ने चेक रिपब्लिक के सरकार को ये कहा कि इन्हें अरेस्ट कीजिए और उसके बाद से nikhil gupta इस कंट्री के जेल में है। नाउ nikhil gupta की जो फैमिली है इंडिया में, रिसेंटली ये लोग पहुंचे भारत के सुप्रीम कोर्ट में, वहाँ ये कहा कि nikhil gupta के साथ बहुत ज़्यादा गलत किया जा रहा है, इन्होंने जो ह्यूमन राइट है ये वॉयलेट किया है, प्रैक्टिसिंग हिंदू बट इनको फोर्स किया जा रहा है ये बीफ खाए चेक रिपब्लिक में। ओवरऑल जो इनकी बिलीफ है ये वॉयलेट की जा रही है। तो इनकी पब्लिक कोशिश कर रही है कि चेक रिपब्लिक से सीधा इनको इंडिया में लाया जाए, वेयर एज यूएस चाहता है कि nikhil gupta को सीधा चेक रिपब्लिक से यूएस में लाया जाए। नाउ देखना होगा इवेंचुअली यहाँ पर होता क्या है। ये एक बहुत ही ज़्यादा डेलिकेटेड मैटर है और इंडिया यूएसए को देखना होगा कि किस तरीके से इसको रिजॉल्व करे। मेरे हिसाब से इवेंचुअली आप देखेंगे nikhil gupta से रिलेटेड और डिटेल है जो सामने आएंगी, उन पर इन फ्यूचर आपके लिए अपडेटेड वीडियोस ले आऊँगा। और यह है हमारे वीडियो का अंत। Thank you for watching.